हो गया था, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आज कुछ अलग हो रहा है, अभी कुछ अलग हो रहा है। हम हमारे लाइव ट्रेडिंग सेशन कर रहे हैं and obviously if you are a Google Drive student you may not get this, but अभी हम लोग फिलहाल मेरा ये एंजल का ऐप ओपन है और हम लोग लाइव ट्रेडिंग करने वाले हैं। लेट मी टेल यू, आज मार्केट बहुत ही ज्यादा डाउन है गाइस। तो अब क्या करना चाहिए? पब्लिक बोल रहा है पुट ऑप्शन लेना चाहिए, बट मैं बोल रहा हूं कि भाई अगर आप देखो निफ्टी 125 पॉइंट्स डाउन है, बैंक निफ्टी 250 पॉइंट्स डाउन है। अगर तुम लोग बोल रहे हो सर सब डाउन है मार्केट, सब लोग डाउन में ही खेलने वाले हैं, पुट ही लेने वाले हैं, तो एक तो पुट का प्रीमियम बहुत ज्यादा होगा। दूसरा, अगर सब लोग की सोच एक ही होगी तो वो मार्केट में कैसे कमाएगा? कमाता वो है जो अलग सोचता है। क्या बोलते हो? तो क्या करें, कॉल ले। देखो अब इधर तुम लोग को थोड़ा हल्का हल्का इधर दिख रहा होगा, देखो पुट ऑप्शन 125 डाउन, 126 डाउन, 126 और 127 डाउन, देखो गिरते ही जा रहे, गिरते ही जा रहे, 128 डाउन। My goodness gracious. तो बोलो क्या लग रहा है, what to do, what not to do is the question. अच्छा अभी कैसे इसमें ट्रेडिंग होता है वो मैं तुम लोग को पहले बता देता हूं। आओ ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना कैसे इसमें ट्रेडिंग होता है। Sir you will keep it for some time और sell on the spot. On the spot तुम लोग को मेरे को सब बताना है ना, कैसे बाय करना है, कैसे सेल करना है, सब चीजें मैं तुम लोग को अभी बता दूंगा। अब सुनो इसमें क्या होता है। मालूम है मैंने तुम लोग को बताया था कि देखो एक होता है कि भाई समझो मेरा आज रिलायंस चल रहा है 1050, मैं स्ट्राइक प्राइस 1050 का लेता हूं और फिर 1200 हो गया तो 150 अपन ने राइट टू बाय लिया है, कॉल ऑप्शन लिया है, अगर सपोज कॉल ऑप्शन लिया मैंने 1050 पे, we want the market to go up, तो मेरे पास राइट टू बाय है 1050 पे, मार्केट गया 1200 पे, तो 150 का मेरा प्रॉफिट हुआ पब्लिक, बराबर के नहीं? यही उल्टा 1050 का अगर मैं पुट लूं तो I want the market to go down, और अगर 900 गया तो 150 का मेरा फायदा हो जाएगा। अब ये सब के लिए मैं प्रीमियम देता हूं ताकि मैं चीजों को फ्रीज करूं। अब मैं आपको एक बात बता दूं, ये जो ट्रेडिंग हो रहा है ना ऑप्शंस का, वो पूरा का पूरा ट्रेडिंग ही मेरा प्रीमियम पे हो रहा है। मतलब से मैंने 1050 पे लिया और उसके लिए मैंने 20 रुपीस का प्रीमियम पे किया। ध्यान से सुनना, मैंने 1050 पे स्ट्राइक प्राइस लिया, स्ट्राइक प्राइस को मैंने 15 रुपीस का प्रीमियम देके लिया। अब जब ये 1050 का 1200 हो जाएगा तो 150 पॉइंट्स ऊपर गया, तो अब ये 150 पॉइंट्स ऊपर जाएगा ना मेरा जब, तो मेरे को इतना फायदा हुआ, तो मेरा जो प्रीमियम है वो 20 रुपीस से या 15 रुपीस से जितना भी है 150 रुपीस बढ़ जाएगा, एंड फिर मैं वो प्रीमियम को बेच पाऊंगा। तो मैंने प्रीमियम लिया था 20 रुपीस में, अब 150 से मेरा जो शेयर लिया था वो बढ़ गया, तो मेरा प्रीमियम भी 150 रुपीस से अप्रोक्सीमेटली बढ़ जाएगा, तो 170 हो गया। मैं 170 रुपीस में वो प्रीमियम मार्केट में बेच दूंगा, तो मुझे वो प्रॉफिट हो गया based on the derivative which has changed.
समझे तुम लोग कैसे इसमें ट्रेडिंग हो रहा है, कैसे इसमें ट्रेडिंग हो रहा है, कैसे इसमें ट्रेडिंग हो रहा है, समझ में आया तुम लोग को? That's how the system works. वैसा। सो, वैसा सीन है। अब अब ये देखो, अब इधर निफ्टी दिख रहा है, आईटीएम दिख रहा है, इन द मनी, थोड़ा सा विजिबिलिटी कम है बट है। सर लास्ट तीन दिन में मेरा पोर्टफोलियो थर्टी परसेंट गिर गया। अरे सबका वही हाल है भाई, ओके। अब क्या लग रहा है वो बताओ। देखो अपन ने देखा था वन थर्टी हुआ था, अभी वन वन सेवन हो गया, मतलब मार्केट रिकवर कर रहा है। तो मैं क्या बोल रहा हूँ, कॉल ऑप्शन लेना है, रिस्क लेना है एक। चलो आओ निफ्टी लेते हैं। निफ्टी पे कॉल ऑप्शन पे देखते हैं कितने का प्रीमियम चल रहा है। अ, निफ्टी, निफ्टी कॉल ऑप्शन देखो एक 52.5 का है, 35.4 का है, तो वो वाला ले लेता हूँ। चलो तो निफ्टी ये देखो, अब यहाँ पे मैं आया, अब नीचे देखो बाय दिख रहा है, यहाँ पे नीचे देखो बाय दिखेगा तुम लोग को, बाय दिख रहा है, मैं वो बाय के ऊपर क्लिक किया, ठीक है। One lot size is of 50, यहाँ पे देखो one lot size 50 into thirty four point six five, तो 50 इंटू thirty four point six five कितना होता है? मैं कितना लॉट लेना चाहता हूं, मैं वन लॉट लेता हूं, ठीक है। तो मैंने अगर वन लॉट लिया तो ये आया one seven three two point five plus जो भी ब्रोकरेज होगा। अब अगर मेरे को कुछ बड़ा खेलना है, कुछ बड़ा खेलना है, तो ये देखो ये मेरा कॉल ऑप्शन का है, ये देखो ये कॉल ऑप्शन अभी दिख रहा है तुम लोगों को, समझो। अगर मैं ये वाला कॉल ऑप्शन लेता हूं तो अब मैं क्या करूंगा, ये कॉल ऑप्शन को मैं बाय पे क्लिक करूंगा। ये मैंने बाय पे क्लिक किया, बाय पे क्लिक करके नंबर ऑफ लॉट्स मैंने वन लिया सपोज। अब जैसे ही वन लिया मेरे को देखो इधर मार्जिन आ गया फाइव थाउजेंड फाइव रिक्वायर्ड, ये देखो इधर दिख रहा है फाइव थाउजेंड फाइव रिक्वायर्ड, ये मेरा मार्जिन है। सो ये मेरे को देना पड़ेगा। करना है try, give it a try, चलो we will give it a try. And मैं मार्केट पे क्लिक करता हूं, तो मार्केट पे क्लिक करते ही इट विल टेल मी कि भाई चलो अब place buy order, call option का प्लेस बाय ऑर्डर। ऐसे तो मार्केट नीचे गिर रहा है ऐसा लग रहा है, बट चलो and one two three done. अभी वो पूछ रहा है कंफर्म, मैंने उसको बोला भाई कंफर्म, अभी जो होगा देखा जाएगा और क्या। आ गया मेरे पास मैसेज, आ गया मेरे पास मैसेज, आ गया। क्या मैसेज आया देखो, buy Nifty CE complete, transaction successful, exact पांच हजार रुपए में मेरा ये क्लोज हुआ है।
एग्जैक्ट पांच हजार रुपए में मेरा ये क्लोज हुआ है। अब देखो, ये देखो अभी मार्केट गिर रहा है, मैंने कॉल ऑप्शन लिया, मेरे को चाहिए मार्केट ऊपर जाए, पर मार्केट गिर रहा है। सो देखो क्या हो रहा है यहाँ पे, मार्केट गिर रहा है, सो मेरा लॉस हो रहा है। देखो इधर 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 सब इधर दिखेगा तुम लोग को। मैंने परचेज जो प्राइस में किया था, अब से फॉर एग्जांपल मैंने फिफ्टी हंड्रेड पे मैंने लिया था, अभी ये 93 हो गया है, तो उतना मेरा लॉस हो रहा है, उतना मेरा लॉस हो रहा है। मतलब अभी मार्केट रिकवर नहीं कर रहा है, हो रहा है, रिकवर कर रहा है, नहीं कर रहा है, कर रहा है, नहीं कर रहा है, whatever. So that's how it works. देखो दो सौ रुपए का लॉस, दो सौ सत्रह का लॉस, टू फिफ्टी का लॉस, टू एट्टी का लॉस, थ्री हंड्रेड ट्वेल्व का लॉस, टू सिक्सटी फाइव का लॉस, दिख रहा है उधर वैसा। ये सारी चीजें यहाँ पे हो रही है। समझा तुम लोगों को कैसे ट्रेडिंग होता है? देखो तुम्हारे लिए अभी थोड़ा लॉस करके कर रहा हूं बुक। गॉश, सबसे पहला बात समझ में आया क्या हो रहा है? ये देखो देखो लॉस रिकवर हो गया। ओहो ओहो, मार्केट मतलब वापस रिकवर कर रहा है। अरे अभी जीरो पे आ गया था लॉस, अभी ये वापस हंड्रेड टू हंड्रेड पे चले गया। तो मार्केट रिकवर हो रहा है, गिर रहा है। देखो कितना वॉलेटाइल है मार्केट, कितना वॉलेटाइल देखो यार सिर्फ देखो मेरा एक ग्रुप है उस पर वही चल रहा है बात। अभी मार्केट ऊपर जा रहा है, नहीं नहीं अभी इक्विटी डाउन जा रहा है। तो जितना मार्केट ऊपर जाते जाएगा उतना मेरा प्रॉफिट बढ़ेगा, जितना मेरा लॉस बढ़ेगा, आई मीन जितना मार्केट नीचे गिरेगा उतना मेरा लॉस बढ़ेगा। सो वो देखते रहो इधर। मेरे को एक बात बताओ, तुम लोगों को समझ में आया क्या बॉस, क्या हो रहा है क्या नहीं यहाँ पे? हाँ ओ अभी देखो लॉस देखो one two hundred three hundred, ये ना एक झटके में हजार रुपए का प्रॉफिट, हजार रुपए का लॉस कुछ भी हो सकता है एक झटके में, पता भी नहीं चलता है। I have seen it, that's the reason I am telling. If I want to stop at some point then no problem, you just have to click on sell. बस जैसे आप सेल पे क्लिक करेंगे आप एग्जिट, जितना आपका लॉस है वो आपका बुक कर दिया आपने लॉस। देखो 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 500 का लॉस खत्म, खींच लिया। अब यहां से मार्केट जितना नीचे जाते जाएगा ना उतना मेरा लॉस होते जाएगा। तो अभी तुम लोग निफ्टी को ट्रैक करो, देखो अपन लोग ने निफ्टी पे कब एंटर किया था और अभी निफ्टी देखो कितना हो रहा है। अपन ने जब एंटर किया था तब था, देखो ये पोजीशंस पे, ये देखो इधर ओपन ऑर्डर हिस्ट्री दिखा रहा है, ये देखो इधर ऑर्डर हिस्ट्री दिखा रहा है वो मेरा। अब ये ओपन है, पोजीशंस दिखा रहा है, ये मेरा पोजीशन है।
देखो अभी अगर मेरे को एग्जिट मारना है तो खाली ये राइट इधर देखो, इधर तुम लोग को एग्जिट दिख रहा है, तो वो एग्जिट पे क्लिक किया तो हो जाएगा अपना काम। देखो मैंने क्या लिया है, निफ्टी फिफ्टींथ फेब, नहीं कौन सा ये निफ्टी मैंने लिया है twenty one six hundred call option, hmm, four fifty का लॉस, सो फोर सेवेंटी फाइव का लॉस। बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती रहती है। सर स्टॉप लॉस क्या होता है? अरे यार मैंने स्टॉप लॉस डाला नहीं, मुझे डाल देना चाहिए था। अब समझो मैं स्टॉप लॉस डाल देता, मतलब कि भाई अभी मेरा जैसे ही 400 का अगर लॉस हुआ ना तो ऑटोमेटिकली वो सेल हो जाएगा, उसको बोलते हैं स्टॉप लॉस, कि भाई मेरा लॉस होते जा रहा है होते जा रहा है, जैसे ही 400 का लॉस हुआ ऑटोमेटिक सेल, फिर बाद में और लॉस नहीं होगा एटलीस्ट। 21,600 मेरा स्ट्राइक प्राइस है, 21 स्टिक देख तो 21,600 का मेरा स्ट्राइक प्राइस है, one lot is equal to 50, वो देखो इधर दिखेगा 21,600 का strike price, one lot is equal to 50। Stop loss मतलब कि भाई मेरा 400 का लॉस हुआ ऑटोमेटिकली वो सेल हो जाए पूछे बिना, उसको बोलते हैं स्टॉप लॉस। देखो अब मार्केट थोड़ा और रिकवर कर रहा है, वापस गिर रहा है, बहुत वॉलेटाइल है आज, मतलब आज ट्रेडिंग करने का दिन नहीं है, बट ठीक है, बट ठीक है वॉलेटिलिटी में सीखता भी है आदमी, ज्यादा क्या ही होगा यार, नुकसान होगा थोड़ा, इट्स ओके। पॉइंट इज समझ में आया, ये रोज कर सकते हैं अपन, रोज 15 मिनट का आने का करने का, ये प्रॉफिट हुआ ठीक है, लॉस हुआ ठीक है, करके निकल लेने का। <laughs> गॉट इट? सो ये सब चीजें तुम लोगों को समझ में आ गई। ये देखो अभी ये ओपन पोजीशन है, ये मेरा इधर सब एनालिसिस, अगर मेरे को कभी एनालाइज करना है आई कैन एनालाइज कि भाई क्या हो रहा है क्या नहीं, मेरा कैसे कितना क्या लॉस गया। ओपन है, समझो मेरे को और एक ऑर्डर लेना है तो मैं इधर आ जाऊंगा, वॉच लिस्ट पे आ जाऊंगा। सर इफ पुट लेते तो अपने को उतना फायदा हो रहा था, I can take a put also. अभी ये इधर कॉल ऑप्शन दिख रहा है क्योंकि मैंने कॉल पे क्लिक किया हुआ है। समझो देखो इधर दिख रहा है, इधर देखो, इधर देखो, इधर तुम लोग को है ना कॉल दिख रहा होगा, वैसे ही उसके बाजू में देखो पुट है। अब अगर मैं वो पुट पे क्लिक करता हूं तो पुट देखो सब ग्रीन में है, सब पुट ग्रीन में। क्यों? क्योंकि पुट अभी मार्केट नीचे जा रहा है ना, तो पुट ओवरऑल सब ऊपर है। अब मैं अगर पुट लेता हूं तो मेरा हेजिंग हो जाएगा, रिवर्स पोजीशन हो जाएगा, तो मेरे को फिर उस हिसाब से देखना पड़ेगा। टाइम वैल्यू क्या होता है, जितना एक्सपायरी के पास में होता है ना उतना वोलेटिलिटी कम होते जाता है, उसको बोलते हैं टाइम वैल्यू।
फिर ये देखो आईटीएम एटीएम याद है? In the money at the money out of the money option दिखाया था तुम लोग को। तो अगर विद इन द मनी है वो तो आईटीएम लिखते हैं वो लोग उधर। अब से फॉर एग्जांपल मैं वापस यहाँ पे क्लिक करता हूँ, समझो पुट ऑप्शन पे, यहाँ पे ये आ गया। अब समझो बाय पे क्लिक करता हूँ, अब यहाँ पे होता है लिमिट कि भाई मेरे को कितने में चाहिए, तो वो लिमिट ऑर्डर भी करके होता है, लिमिट प्राइस होता है कि मेरे को यही प्राइस पे चाहिए, मेरे पास आए मैं खरीदूं। कभी कभी मार्केट नीचे जाने के बाद भी पुट इंक्रीज नहीं होता। हाँ, see, so see end of the day market is dependent on buying and selling factors, demand and supply के ऊपर डिपेंडेंट है वो। तो अगर उतना पुट नीचे गया, मार्केट नीचे गया, तो आइडियली पुट को बढ़ना चाहिए, बट फिर लग रहा है कि ये नीचे है ना, खाली टेम्पररीली गया, एंड ऑफ द डे ऊपर ही जाने वाला है, तो इसके लिए वो कई बार फिर उतना वोलेटिलिटी नहीं दिखता है, डिमांड सप्लाई मैच नहीं होता है। मार्केट है ना, हर चीज वैसे नहीं होगी। अब देख इधर मेरे को किसी ने पूछा था, I guess, I guess Rahul ने पूछा था मेरे को कि ये देख इधर, तूने पूछा था स्टॉप लॉस क्या है सर, ये देख, तो इसको इधर मैं क्लिक करता हूँ तो स्टॉप लॉस डाल सकता हूँ मैं। अब मैं अगर इधर स्टॉप लॉस पे क्लिक करता हूँ तो मैं अमाउंट डाल दूँगा कि भाई ये टारगेट प्राइस आया तो सीधा का सीधा ऑटोमेटिकली मेरा सेल हो जाएगा। जैसे ही मेरा आया टारगेट प्राइस, मेरा ये सेल हो जाएगा, उसको बोलते हैं स्टॉप लॉस। जीटीटी मतलब good for today, good to today, good till today. ये क्या होता है कि भाई आज पूरे दिन में अगर मैंने जो प्राइस डाला है वो प्राइस आया तो खरीद लेना, वरना भूल जाना। मैंने भाई मेरे सपोज अभी कोई मार्केट में कोई चीज चल रही है एक सौ दस रुपए में, मेरे को चाहिए सौ रुपए में, तो मैं आज डाल दूँगा जीटीटी हंड्रेड। अगर वो आज के दिन में हंड्रेड तक पहुँचा तो मेरा हो गया, वरना भूल जाओ। मैंने सपोज हंड्रेड एंड टेन में खरीद लिया और मुझे चाहिए कि यार कुछ भी हो जाए एक सौ छह के नीचे नहीं गिरना चाहिए, अगर गिरा तो बेच जाना चाहिए, तो मैं स्टॉप लॉस डाल दूँगा हंड्रेड एंड सिक्स पे। समझे गाइस कैसे होता है? Okay sir, put stop loss and do. हाँ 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 भाई पैसा तो हमारा जा रहा है। तो ये देखो इधर स्टॉप लॉस मैं अगर डाल सकता हूँ, जो मेरे को डालना है ना प्राइस, मैं इधर स्टॉप लॉस पे डाल सकता हूँ, ट्रिगर प्राइस बोलते हैं उसको, आई कैन डू दैट. ये देखो अभी आठ सौ का लॉस, आठ सौ का लॉस गाइस, आठ सौ का लॉस दिख रहा है। ऑर्डर्स पे आता हूँ, ओ नौ सौ पच्चीस का लॉस, नाइन फिफ्टी लॉस, फिर थोड़ा recovery. So that's how it works. अभी फिलहाल सेशन एंड करते हैं, मैं अभी फिलहाल इसको होल्ड कर रहा हूँ। देखो अगर मार्केट ऊपर गया यहाँ से तो मुझे इन्फॉर्म कर देना, तो मैं तभी बेच दूँगा। अभी मैं तो लेक्चर्स में बिजी हो जाऊँगा, मेरे पास तो टाइम नहीं है ज्यादा, बट, uh, वैसा डन। ये देखो अभी 1000 का लॉस दिख रहा था, अब ये देखो 300 पे आ गया। सर इंक्रीज पैटर्न पर है मार्केट तो बढ़ना चाहिए। Sir can't find it on Zerodha. See you have to be first registered for futures and options. सब लोग फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस के लिए रजिस्टर्ड नहीं होते हैं, आपको स्पेसिफिकली फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस के लिए रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, तब जाके आपको वो सब चीज दिखेगी आपके ऐप के ऊपर। बाय डिफॉल्ट नहीं है, बाय डिफॉल्ट नहीं होता है। You have to sign a form जहाँ पे आपको सब्सक्राइब करना पड़ता है, बोलना पड़ता है okay I am ready to take that risk by entering into a derivative market, तब जाके वो आपको ऑप्शंस दिखेंगे, अदरवाइज नहीं दिखेगा जीरोधा। तो तुम लोग का वो मेघा मनीषा तुम लोग का वो है ऑप्शन कि नहीं मुझे नहीं पता है, so that's the reason you may not see it. चलो अभी एनीवेज ये देखो 500 के लॉस पे आ गया, कुछ भी हो सकता है, तुम लोग मुझे बता देना भाई जो भी है, मैं उस हिसाब से फिर फ्रीज कर दूँगा। दो तीन हजार तक का जितना भी ये लॉस है, 5000 का देखो अभी मैक्सिमम लॉस कितना जाएगा, जितना प्रीमियम पे गया 5000 जितना, बस उससे ज्यादा तो जाएगा नहीं। देखते हैं क्या होता है क्या नहीं, वेट एंड वॉच। इसका एक्सपायरी कल का है, ये थोड़ा गलती किया मैंने, एक्सपायरी थोड़ा लेट का लेना चाहिए था। Sir in futures and options we can't do for Reliance. अरे you can do no, ये तो मैंने अभी खाली एक बार ऐसे ही ये लिया, you can do for anything Baba, don't worry, you can do, you can do. ये देखो अब लंबे लंबे एक्सपायरी का भी है, अब पुट लेते हैं सर। हाँ हाँ अरे you I can take for anything, यहाँ पे मैंने निफ्टी और वो वाला सिलेक्ट किया है, don't worry, you can take for anything. ये देखो निफ्टी, ये अभी 15 फेब का है, फिर उसके आगे वाले भी है, जो चाहिए वो मिलेगा आपको।
अलग अलग एक्सपायरी है, देखो ट्वेंटी सेकेंड के फेब वाले एक्सपायरी भी है, ट्वेंटी नाइन्थ फेब वाले एक्सपायरी भी है, बट उसमें इतना मूवमेंट नहीं होगा जितना ये वाले में अभी है। अब सर्च से फॉर एग्जांपल तेरे को चाहिए भाई रिलायंस, रिलायंस का मेरे को चाहिए ऑप्शंस मार्केट, ये रहा, ये देख ओपीटी, देख रिलायंस टाइप किया मैंने और इधर ओपीटी लिखा, मतलब ऑप्शंस मार्केट। अब ये रिलायंस का सारा आ गया मेरे पास। सीई जो ग्रीन में है ना, that is called as call option CE, जो रेड में है वो पुट ऑप्शन पीई। रिलायंस, किसी ने उधर अडानी टाइप किया है, आई कैन टाइप अडानी, तो देख अडानी का मेरे को क्या चाहिए, फ्यूचर्स चाहिए, तो ये अडानी के सारे एफ एन ओज है, फ्यूचर्स, एफ यू टी दिख रहा है, देख उधर रेड में लिखा है एफ यू टी, दिखा उधर रेड में एफ यू टी, तो ये अडानी के सारे फ्यूचर्स का दिख गया। ऑप्शंस अगर मेरे को चाहिए तो अडानी के सारे ऑप्शंस का दिख गया। <laughs> समझा सर? ऐसा कर सकते हैं, एक्सपायरी वाले दिन के पुट एंड कॉल दोनों ले लो तो दोनों में से एक कुछ भी बढ़ेगा तो प्रॉफिट तो unlimited but loss is up to premium, कर सकते हैं ना। बट कैसा है पता है क्या, ये चीज सबको पता है, तो एक्सपायरी के दिन पे मूवमेंट उस हिसाब से होता है कि it is difficult to manage this. करो, ट्राई करो, कभी नुकसान करो थोड़ा, तब समझेगा ये सब चीजें। Anyways, my point was to explain you all of this. समझ में आ गया? अब मार्केट ऊपर जाएगा तो बताना, तो हम स्क्वायर ऑफ करेंगे, वरना देखेंगे क्या करना है। ठीक है? अरे बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती रहती है। हम्म, हाँ, नुकसान से डर नहीं लगता साहब, so don't worry. Sir, how to know when is expiry? Every Thursday is an expiry, Thursday is an expiry. ये देखो, देखो लॉस कम हो रहा है, मतलब ऊपर जा रहा है मार्केट। ऐसा कुछ होगा तो बताना भाई तुम लोग व्हाट्सएप पे, मैं तो अभी बिजी हो जाऊंगा मेरे काम में। चलो, टाइम फॉर मी टू से hasta la vista. I hope समझ में आ गया होगा। कभी वापस से और ऐसा ट्रेडिंग करना है let me know, will definitely do it for you, मजा आएगा। चलो bye bye for now, take care. कल भी करना है, वी कैन डू इट, कल थोड़ा और टाइम के लिए कर सकते हैं, we can do it, let me know. Sir, how is H D F C bank for long term? Very good, very good, लगड़ी स्टॉक, नो नो प्रॉब्लम। चलो अभी मैं यहां से रैप अप करता हूं, फिर और कुछ रहेगा you can let me know. Bye bye, hasta la vista, thank you.